एक बार लाल बादुर शास्त्री जी की पत्नी को साड़ी खरीदने का मन था वहाँ पर एक बहुत सुन्दर साड़ियों की फैक्टरी थी वहाँ पर बहुत सारी साड़िया बनती थी जब लाल बादुर शास्त्री फैक्टरी में गए अपनी पतनी के साथ प्रदान मंत्री आये है फैक्टरी का मालिक और उसकी पूरी टीम शास्त्री जी के आगे पीछे चलने लगे प्रदान मंत्री आये है हम आपको साडी दिखाते है तो लाल बादुर शास्त्री जी की पतनी ने चार साडिया सिलेक्ट की और लाल बादुर शास्त्री बोले कितने पैसे हुए ओनर बोला क्या बात कर रहे हो आपसे पैसे नहीं लेंगे आप देश की इतनी सेवा करते हो लाल बादुर शास्त्री बोले पैसे पूझ रहा हू वो बोला आपसे कैसे लेंगे लाल बादुर शास्त्री बोले समझ नहीं आ रहा है तो हम चलते हैं धन्यवार वह बोला अरे रुको और उसने साड़ियों के पैसे बताए लाल बादुर शास्त्री जी को पसीना आ गया उन्होंने अपनी पत्नी को समझाया और तीन साड़िया वापत रग दी और एक साड़ी खरीद ली और निकल गए कितने इमानदार थे लाल बादुर शास्त्री जी दुकानदार पूरी तरह से हैरान हो गया